तो hello everyone, welcome to engineers Adda guys, myself Rajat Singh और आप सभी का engineers adda के प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूँ। यहाँ पे गाइज जितने भी एस्पिरेंट हैं जिन्होंने इंजीनियरिंग कर रखी है, डेफिनेटली Engineering Exams की बात कर रहा हूँ जो कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन या फिर वो फाइनल ईयर में है, प्री फाइनल ईयर में है, बीटेक या डिप्लोमा कर रहे हैं, उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका टारगेट है, अगर आप अचीव करना चाहते हो किसी ना किसी JE एग्जामिनेशन क्रैक करना चाहते हो या फिर डिफरेंट डिफरेंट जो स्टेट के JE के एग्जामिनेशन, AE के एग्जामिनेशन होते हैं, सेंट्रल लेवल पे बहुत सारे एग्जामिनेशन, सभी एग्जामिनेशन टारगेट कर रहे हैं ना, के लिए ये वीडियो लेकर आया हूँ। बहुत ही खास है किस तरीके से आपको मैनेज करना है अपने टाइम को और किस तरीके से अपने स्टडी को बैलेंस वे में लेके चलना है ताकि वो जल्दी से जल्दी अचीव कर सको, उसके बारे में ये वीडियो आया हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं और पूरा का पूरा प्लानिंग आपको समझाता हूँ किस तरीके से आप अपने preparation अच्छे से कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पे टाइम एलोकेशन सबसे इंपॉर्टेंट है, टाइम एलोकेशन कि किस पोर्शन के लिए आपने कितना टाइम दिया है। जैसे सपोज करो कि आपने प्लान किया कि एक दिन में मैं सेल्फ स्टडी, मान लो कि आप पूरा टोटल टाइम निकाल पा रहे हो एट आवर्स का, ठीक है, जिसमें आपने तीन घंटे या चार घंटे आपने दे दिए, थ्री आवर मान लो दे दिया आपने कि मैं तीन घंटे क्या करूँगा कि किसी टीचर से पढ़ रहा हूँ तो उनसे ये क्लासेस के लिए, मे बी आप सेल्फ स्टडी ही पूरा टाइम करते होगे तो क्लासेस का टाइम आपका पूरा का पूरा आपके लिए होगा। और उसके लिए सेल्फ स्टडी के लिए आपने सपोज करो यहाँ पे आपने पाँच घंटे एलोकेट कर लिए, फाइव आवर्स, ठीक है, फाइव आवर ये सेल्फ स्टडी है। अब इसमें क्या करना है, इस पाँच घंटे को किस तरीके से डिवाइड करना है, इस पाँच घंटे का ही ये पोर्शन जो मैंने यहाँ पे नीचे बाइफर्केट करके लिखा है forty percent, thirty percent, thirty percent, इसमें हमें क्या करना है कि इस पाँच घंटे का लगभग लगभग चालीस परसेंट हिस्सा किसको देना है, टेक्निकल का। जितना भी आपका सेल्फ स्टडी का ड्यूरेशन हो, चालीस परसेंट का हिस्सा टेक्निकल को सेल्फ स्टडी पे देना। सेल्फ स्टडी मतलब खुद से पढ़ रहे हो आप, है ना। जैसे सिविल इंजीनियरिंग आपकी ब्रांच है या मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो आप अपने टेक्निकल के सब्जेक्ट का रिवीजन करना, टेक्निकल के सब्जेक्ट के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना, वो सब कुछ इसमें आ जाएगा जब आप टेक्निकल पोर्शन स्टडी कर रहे होगे। न्यूमेरिकल, फॉर्मूले, फॉर्मूले का डेरिवेशन, सब कुछ आपका इंक्लूडेड है। उस टाइम ड्यूरेशन में आपको ये पोर्शन टच करना है। इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि टेक्निकल एग्जामिनेशन की बात करें तो बहुत सारे एग्जामिनेशन ऐसे भी हैं जहाँ पे टेक्निकल का वेटेज बहुत ज़्यादा है, ऑलमोस्ट एटी टू नाइन्टी परसेंट का कम है। कुछ एग्जामिनेशन ऐसे हैं जिसमें इक्वल वेटेज है, कुछ एग्जामिनेशन ऐसे भी हैं जिसमें नॉन टेक है ही नहीं, जैसे जेके एस एस बी। अब यहाँ पे देखिए थर्टी परसेंट जो है नॉन टेक्निकल का वेटेज, यानी कि टाइम का एलोकेशन इसमें थर्टी परसेंट आपको नॉन टेक्निकल के लिए करना है। नॉन टेक्निकल में आपको जनरली जो है ये सारी चीज़ें आपको पढ़ने को देखने को मिलती है डिफरेंट डिफरेंट एग्जामिनेशन। एग्जामिनेशन में केवल G K G S reasoning science आपको देखने को मिलेगी, कुछ एग्जामिनेशन में इंग्लिश भी ऐड हो जाता है, मैथ्स भी ऐड हो जाता है। ये एक जनरल पोर्शन आपको कवर करना होता है। इसके लिए तीस परसेंट का टाइम फर्स्ट डे से ही लेके चलना है। जैसे मान लो कि आपने टोटल दस घंटे देने हैं तो दस घंटे में से चार घंटा टेक्निकल, घंटा नॉन टेक्निकल, तीन घंटा जो लास्ट वाला आता है वो पोर्शन है प्रैक्टिस सेशन। प्रैक्टिस यानी कि प्रैक्टिस में अब क्या-क्या करना है। बार बार बच्चे पूछते हैं कि सर इन एग्जामिनेशन के लिए बेस्ट टेबल कहाँ से मिलेंगे। सबसे पहला जो फर्स्ट स्टेज होगा आपका वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का होगा। ऑब्वियस सी बात है, पी वाई क्यू लगा लिए तो उस क्वेश्चन के लेवल को समझ, एग्जाम का लेवल आपको पता चल गया। उसके बाद जब प्रैक्टिस सेट लगाओगे, प्रैक्टिस सेट यानी कि जो भी आपके पास बुक होगी, स्टैंडर्ड बुक, जैसे सिविल ब्रांच है तो है, अगोर है, इस तरीके की बुक है, हर ब्रांच में आती होंगी स्टैंडर्ड बुक, ये प्रैक्टिस सेशन या प्रैक्टिस सेट का काम करेंगे। उसके बाद ए जे ई के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जितने भी, जैसे ऐसा नहीं कि एस एस सी जे ई को टारगेट कर रहे हो तो एस एस सी जे ई का ही प्रीवियस ईयर लगाओ, हर एग्जामिनेशन जितने भी ए जे ई के एग्जामिनेशन सिविल इंजीनियरिंग के हैं सभी के लगा लीजिए, अगर आपकी ब्रांच सिविल इलेक्ट्रिकल है तो उस तरह। फिर लास्ट में बारी आती है टेस्ट सीरीज़ की। जब ये सारा ये तीनों ख़त्म हो जाता है ना, तब आते हैं टेस्ट सीरीज़ पे। ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग में ही टेस्ट सीरीज़ लगे और डिमोटिवेट हो गए कि दो सौ बीस नंबर, राइट। ये पोर्शन स्टेप बाय स्टेप है आपका, लेकिन ये दिन हर दिन तरीके से मैनेज होना, ये टाइम स्लॉट्स जो है आपने अच्छे डिवाइड कर लिए हैं। जैसे मैंने यहाँ लिखा था ना कि बिगिनर समय बर्बाद मत करो, मेन रीज़न यही है कि रैंडम जब चलोगे ना, यहाँ तक पहुँच गए आपने, आपने अपने टाइम का ड्यूरेशन का वन ईयर आपने खा गए, वन ईयर एक तरह से समझ के आपने यूज़ कर लिया, लेकिन आउटपुट नहीं मिल रहा है इस पड़ाव पे, यहाँ पे इस स्टेज पे आपको आउटपुट नहीं मिल रहा है, सिलेक्शन नहीं हो रहा है। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि इस तरीके से आपको चलो। और गाइज बिलीव मी, केवल six month, four to six month आप करके देखिए, आपकी इस लेवल पे पहुँच जाओगे कि आपके जो एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन आप एग्जामिनेशन इसके चांसेस मैक्सिमम हो जाएंगे कि अगर आपका एग्जामिनेशन आपके फेवर में हुआ और सब कुछ सही रहा तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट। मौका मिला आपने तो मौका छोड़ो। तो इस हिसाब से ही आपको अपनी प्रैक्टिस या रिवीजन की स्ट्रेटजी बनानी है डेली बेसिस पे। जैसे आपको लग रहा है कि अभी सर टेक्निकल पढ़ रहा हूँ, नॉन टेक पढ़ रहा हूँ, क्वेश्चंस उतने नहीं मिल रहे हैं, अभी स्टार्ट कर रहा हूँ, उतने नहीं, जितने मिल रहे हैं उतने करो, लेकिन समय उतना ही देना है। तीस परसेंट ढूंढना है, क्वेश्चन ये ढूंढ समय लगाइए, नोट्स बनाइए, इंपॉर्टेंट टेस्ट नहीं दे रहे हो तो पी वाई क्यू लगाओ, पी वाई क्यू खत्म हो जा रहा है तो प्रैक्टिस सेट लगाओ, प्रैक्टिस सेट खत्म हो गया तो ए जे के और क्वेश्चन लगाओ, और ये सब तीनों खत्म हो जाए तो बाद में टेस्ट देना स्टार्ट करो एग्जामिनेशन के पहले, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है।
पोर्शन, ठीक है। ये वाला तो आपका पोर्शन इंपॉर्टेंट था ही, टेक्निकल को तो वेटेज देना ही देना है। अब एग्जामिनेशन जैसे कौन कौन से कैटर करते हैं जनरली एग्जामिनेशन, JE के एग्जाम्स की बात करें तो JE में आपका S S C J E, D triple S B J E, D R D O, D D A, R R B L P, ये सब सेंट्रल लेवल के एग्जामिनेशन है जिसमें हर जगह के हर स्टेट के बच्चे जनरली फॉर्म कर सकते हैं। स्टेट के एग्जामिनेशन भी होते हैं, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के बच्चे जनरल कैटेगरी से फिल कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे अब जैसे state examination J K S S B, K P S C, U P S C, Rajasthan J E, P R V N L और पी सी एल का होता है एग्जामिनेशन, एम पी सब इंजीनियर का examination, Rajasthan J E, other A J examination, सारे के सारे स्टेट एग्जामिनेशन। अपने सिलेबस को आप बखूबी समझते हैं, राइट। बहुत अच्छे से आपको पता होगा कि मेरा सिलेबस क्या है, नॉन टेक का क्या पोर्शन पढ़ना है, टेक्निकल का, उस हिसाब से एक सिलेबस प्लान करो और जनरल स्टडी करिए। जनरल स्टडी मतलब ये नहीं कि इस एग्जामिनेशन की सिविल इंजीनियरिंग क्या होती है। अक्सर करके बच्चे पूछते सर ये वाला जे के एस एस बी के लिए है क्या, ये R C C J K S S B के लिए है। आर सी सी तो आर सी सी ही है, चाहे जे के एस एस बी में या एस एस सी जे ई में पूछ, बदलना है। सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ लो, एक बार कंप्लीट कर लो, technical subject, non technical complete, और एग्जामिनेशन धड़ल्ले से दीजिए। थोड़े बहुत माइन्यूट चेंजेस होंगे वो आप आसानी से अडॉप्ट कर लोगे जब आपका बेस स्ट्रांग रहेगा, आपने सब्जेक्ट को अच्छे से कवर कर रखा है। और जहाँ तक यहाँ पे मैंने टाइम एलोकेशन की बात की, बिगिनर हैं यहाँ पे सेल्फ स्टडी के लिए कम टाइम अलॉट कर सकते हैं जो स्टार्ट कर रहे हैं, का रेशियो अलग हो सकता है, three is to five, five is to ठीक है। उन्होंने क्लासेज स्टार्ट अभी करी हैं तो फाइव आवर्स की क्लासेज में time invest, three hours self study को इन्वेस्ट कर सकते हो। बाद में क्या होगा कि आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत होगी, ना कि प्रैक्टिस करने की। बाद में धीरे धीरे क्या होगा कि पढ़ने की प्रैक्टिस करने की ज़्यादा, तो वो चेंज हो जाएगा, राइट। उस हिसाब से आपने चेंज कर लीजिए स्ट्रेटजी। जो लोग पढ़ रहे हैं एज इट इज़ इसी तरीके से पेड क्लासेज में पढ़ रहे हैं, डिटेल्ड क्लासेज में, फाउंडेशन बैचेज में क्लासेज अपनी करिए। तो यूट्यूब पे क्लासेज लेते हैं, यूट्यूब पे मतलब प्रैक्टिस करते हैं, यूट्यूब पे क्लासेज तो डिटेल्ड क्लासेज, तो यूट्यूब प्रैक्टिस अटेंड सभी से एस्पिरेंट हैं। साढ़े दस बजे और आठ बजे क्लासेज मैं लेता हूँ engineers adda के इसी चैनल पे। साथ ही साथ पेड क्लासेस की बता दूं तो पेड क्लासेस में फाउंडेशन बैच में इसमें आपको हर एक एग्जामिनेशन के कंसेप्ट कवर हो जाएंगे, डिटेल्ड क्लासेस हैं। फाउंडेशन पॉइंट टू बैच जो है वो जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, बैच है ये, वन जो है क्लोज कर दिया गया। और साथ साथ में एक मेंस का बैच है, J K S S B, different different R R B के अलग अलग स्टेट एग्जामिनेशन के सारे बैचेस अवेलेबल हैं अड्डा 247 के एप्लीकेशन। अगर आपको एक ही पर्टिकुलर बैच में सारे सब्जेक्ट कवर करने हैं, जैसे कि हर एक बैच का एक्सेस मिल जाए, सारी वीडियो रिकॉर्डेड भी मिल जाए, जो लाइव क्लासेस चल रही हैं वो भी मिल जाए, टेक्निकल नॉन टेक्निकल, सब में तो होंगे ही, जैसे SSC JE foundation tech non tech होगा ही होगा, SSC JE का होगा, लेकिन किसी को इंग्लिश भी पढ़नी है, मैथ्स भी पढ़ना है, RRB JE का भी पढ़ना है, तो महापैक जो ये ऑप्शन है ना, ये बेस्ट ऑप्शन होता है सभी के सभी इंजीनियरिंग एस्पिरेंट के लिए। सिविल ब्रांच है तो सिविल इंजीनियरिंग का, मैकेनिकल है तो मैकेनिकल लिखा होगा यहाँ पे, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स है तो वहाँ पे मेंशन होगी ब्रांच का नेम। और लोएस्ट प्राइस में किसी बच्चे को ज्वाइन करना है ना, यहाँ पे ये डिस्काउंट कूपन, जैसे ही आप अप्लाई करोगे, एंटर करोगे पेमेंट के पहले, याद रखना पेमेंट करने जाओ तो इसको ज़रूर करना मेरे साथ जुड़ के, और साथ में पूरे के पूरे सब्जेक्ट को डिटेल्ड, टेक्निकल नॉन टेक्निकल सारे सब्जेक्ट को क्लियर कर सकते हैं और लोएस्ट प्राइस में मिल जाएगा। इसके साथ साथ मैं बता रहा हूँ डिस्काउंट के लिए कॉइन्स भी, कॉइन्स का ऑप्शन भी आता है, उस कॉइन्स को भी लगाइए, वन परसेंट का एडिशनल और डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये सारे सारे बैचेज जो है ना बेस्ट प्राइस में है गाइज। बिलीव में यहाँ पे सिक्स मंथ की बात करो तो सिक्स मंथ के लिए भी अवेलेबल है, ट्वेल्व मंथ का भी अवेलेबल है। तो आपको लगे कि मेरे लिए सुटेबल है वो आप ज्वाइन। ये जो है फाउंडेशन बैच, ये ट्वेल्व मंथ के लिए ही मिलता है आपको, ट्वेल्व मंथ की वैलिडिटी रहेगी, छः महीने का कोर्स रहेगा, उसके बाद आपके बना रहेगा। रिकॉर्डेड वीडियो जितनी बार मन करे उतनी बार देख सकते हैं, लैपटॉप पे, मोबाइल डिवाइसेस पे, कहीं भी, ठीक है। किसी भी करना है तो प्रोसेस बहुत सिंपल है। ऐप डाउनलोड करना आपको अड्डा ट्वेंटी फोर, ये ऐप जैसे ही डाउनलोड करा आपने, उसके बाद क्या करना है आपको गेट एंड Engineering Exams एक कैटेगरी दिखाई देगी, गेट एंड Engineering Exams पे क्लिक करोगे आपको ब्रांच दिखाई देगी और ब्रांच के अंदर ये सारे के सारे कोर्सेज दिखाई देंगे जो कि आपको ज्वाइन करना होगा। ये discount coupon code, apply discount coupon option आए, पेमेंट के करिए और मिनिमम प्राइस में ज्वाइन करके अपनी क्लासेस स्टार्ट कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो ज़रूर लाइक कीजिएगा। एटलीस्ट जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं वो पे पढ़ सकते हैं और रेगुलर बेसिस पे जो पेड क्लासेस लेना चाहते हैं उनके ऑप्शन बता दिए। क्लासेस स्टार्ट करिए, पढ़ना स्टार्ट कीजिए। समय जब होता है तो उस समय पढ़ते नहीं, एग्जाम जब करीब आ जाते हैं तो एक महीने में कैसे कम पॉसिबल नहीं आता है, ठीक है। आज से लग जाइए, अभी से लग जाइए। आपको भी पता है कि 2023 में डिफरेंट डिफरेंट एग्जामिनेशन वाले हैं, अलग अलग वैकेंसीज आने वाली हैं, उसके हिसाब से पहले से प्रिपेयर रहोगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज़ वहाँ पे आपको दिक्कत होगी, परेशानी हो सकती है। Thank you so much, आपसे नेक्स्ट वीडियो। Bye, take.